कि मेटरिक रिजल्ट को लेकरके इंतिजार करने वाले सभी छातरों के लिए काफी बरी ख़वर आज की सुडियों में जानेंगे कि मेटरिक सिक्षा समंदी खबर को जनेंगे चलिए हम पहले जान लेते हैं कि इंटर्मेडियेट परिक्षा का जो मार्क सीट को लेकर कि यहां पर खबर है इनको इंटर रिजल्ट के बाद छात्रों को अंक्वातर का इंतिजार यहां पर देख सकते हैं हिंदुस्तान यूज में खबर इंटर्मेडियेट की परिक्षा कत्म होने के बाद उसका प्रिणाम घोसित तो हो गया है लेकिन अब शात्रों को इसके अंक्वातर का इंतिजार है दरसल असनातक में नमंकन के समय उन्हें अंक्वातर की जरूरत होगी भागलपूर के करीब 45,000 अभियर्तियों ने इंटर पुस्तिकाओं के मुल्यांकन के लिए 4 केंदर भी बनाए गयेते, शिक्षकों की हरताल के बाव्यूद लोगडाउन शुरू होने से पहले यूद अस्तर पर उत्तर पुस्तिकाओं का मुल्यांकन कराकर रिजल्ट निकाल दिया गया अब छातरों को इंतिजार है कि उन्हे उनके अंगपत्र जल्दी मिले जानकारी हो कि छातरों को असनातक में नमंकन लेना है इसमें कई छातरों को भागलपूर्द कई को बाहर जाकर नमंकन लेते हैं लोगडाउन के बाद बिभीन को लोजेव में जो है कि नमंकन की परकिरिया सुरू होगी नमंकन के दोरान विद्यार्थियों को मूल अंगपत्र दिखाना होता है जिला सिक्षाकारिया लेकि एक अधिकारी ने बताया कि रिजल्ट बन गया है लेकिन पटना से यहां अंगप रिबं करके तयार हैं यहां पर जेक्षकते हैं खिरिम बन गया है व्यार फिक्षाक सामिती इसके सिर्फ अंगपा प्रिंट करने निकालना है क्योंकि यहां उत्तर पॉस्तिकायों के मुलियंकन के बाद उसके ऑंग ऐनाइन चाढ़ाया जाता था जो सीधे लेकि फॉर्मे चो लोकडावन खत्म होने के बाद सभी छाथरों को अपने को najज जाकर के अंगपत्र ले लेदा यानी लोकडावन खत्म होते ही एक सप्ता के अंदर में सभी छाथरों का अंगपत्र आ जाएगा और और लोगडाउन खत्म होने के बाद ही ओनलाइन शुरू भी होगा तीन माई के बाद से तो यहां पर आप देख सकता है कि परिक्षा क्लेंडर प्रफेशला अगले सब्ता यानि उन्वर्सिटी का जो है एक्जामिनेशन क्लेंडर अगले सब्ता जारी क्या जा सकता है जारी कर दिया है रेस्ट जो इन्वर्सिटी बस गया है तो उनके लिए जो है कि अगले सब्ता जो है एक्जामिनेशन क्लेंडर जारी हो जाएगा यानि कब से पार्ट वन पार्ट टू पार्ट थट के फोर्म भरे जाएंगे यानि तमाम बातों की जानकारी उसमें रहेगी प्रिक्षा कितिती और रियल कितिती भी जारी की जाएगी अब पार्ट वन में जो भी स्टूडेंड एडमिशन के लिए इंतिजार कर रहे हैं तो यहां पर देख सकते हैं कि 30 अपरियल से जो है ना आविदन लिया जाएगा पटना अनिवर्सिटी के लिए और ब्याइन ए एक्जाम भी लेंगे हैं अपकि पोरोन भारेस के मामले को लेकर करके एंट्रेंज एक्जाम आजीत हो भी सकती है नहीं भी हो सकती है उसके बाद जो भी चात्र एस्कूटनी कंपार्टमेंटल परिक्षा के लिए और लाइन को किंतिजार कर रहे हैं तो वेलोग भी जाना जिए कि तीन माई के बाद से ही अगर लोगडाउन हटा तो शुरू हो सकेगा स्कूटनिया कमपार्टमेंटल के लिए ओनलाइन आवेदन पार्ठट के जो भी स्टुडेंट है सिमान चल जोन के विए पार्ठट रिजल्ट को लेकर किंति जार कर रहे हैं तो आप लोग जान लेजिए कि उनका भी रिजल्ट जो है कि लोगडाउन खत होने के बाद यानि छो या साथ मैई तक आ सकता है अब हम बात कर लेते हैं मैट्रिक रिजल्ट को लेकर के तो यहाँ पर देख सकता है कि ब्यार बोट बारो माई को घोसित होगा मैट्रिक परिक्षा का रिजल्ट यानि लोगडाउन हाटा तो बारो माई को मैट्रिक परिक्षा का रिजल्ट जो है जारी कर दिया जाएगा सुरू होगी तो ऑफिस्यल जो है की लाटिस जारी किया जाएगा कंपीजांज को लेकर के और अभी देखिए कहीं भी कोई ओफिस्यल नोटिस को लेकर के नहीं आया है आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएए वार्ट से गुरूब को जोईन कर लेजिए चैनल को स सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को दबा दे ताकि आपको विहार बोर्ट से समझे सभी जानकारी मिलता रहे वीडियो देखने के लिए धनियवाद